दोस्तों इस वीडियो में सबसे बिले बात करने वाले हैं सुजलौन एनर्जी के बारे में जहाँ पर आज के दिन सुजलौन एनर्जी की बोर्ड उफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग सुबह 11 बजे हैल्ड हुई थी उसके आउटकम्स यहाँ पर निकल कर आ चुके हैं उसके बारे में भी बात करेंगे तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उसके बिले यदि आपने चैनल पर फर्स टाइम विजिट के आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल भी मत भुलिएगा विडियो की स्टार्टिंग करते हैं सुजलॉन एनर्जी के साथ में जहांपर लास्ट इडिंग सेशन में हमें इस शेर के अंदर 5% का अपर सरकीट देखने को मिल चुका है वही अगर सुजलॉन एनर्जी के वॉल्यूम बेस काम की भी बात करें तो टॉप वॉल्यूमर्स में हमें नमबर 4 पर सुजलॉन एनर्जी का शेर्स लास्ट इडिंग सेशन में भी देखने को मिल चुका है याने कि अब सुजलोन एनरजी के अंदर जो volume based काम है वो बहुत ही शांदर तरीके से again हमें ये rise होते वे देखने को मिल रहा है और अगर आप इसकी पूरे मन्द की volume को भी analysis करेंगे तो last trading session में भी हमें 11 करोड क्वांटीडी सुजलोन एनरजी की last trading week में trade होते वे देखने को मिली है और जिसके सामने लगबद 5 करोड शेर्स deliverable based पर उठाए गए है तो इतने heavy volume based काम के पीछे कुछ बड़ी updates भी यहाँ पर निकल कर आ रही है लेकिन उसके बिले सुजलोन एनरजी की जो आज की दिन update confirm कर सकते हैं 26 December 2021 के दिन जो board of directors की meeting थी उसके outcomes यहाँ पर निकल कर आए हैं और ये meeting हमें morning में 11 बजे देखने को मिल रही थी जियां दोस्तों सुजलोन एनरजी की तरफ से जो 4900 इंठ्याणू convertible debentures share issue करे गए थे जिनकी face value की अगर बात करी जाए तो एक लाख रुपे उनकी face value यहाँ पर बनती है उन्हें अब यहाँ पर equity shares allot किये जा रहे हैं और कितने equity shares allot किये जा रहे हैं वो number of shares भी आप यहाँ पर देख सकते हैं और साथ ही साथ जो ये number of equity shares अलोट किया जा रहे हैं ये 2 रूपे की fast value से अलोट किया जा रहे हैं और 0.45 पेसे याने की 45 पेसे की premium याने की overall 2 रूपे 45 पेसे के price पर ये shares अलोट किया जा रहे हैं अगर अगली बड़ी updates की बात करें तो यहाँ पर सुजलोन energy ने एक और बहुत ही शांदर positive steps उठाया है जैसा कि आपको पता है कि सुजलोन energy wind power काम कर दी है और wind power में सबसे ज़्यादा cases हमें देखने को मिलते हैं जो कि birds and bats जो कि हमें यहाँ पर sky में उड़ते वे देखने को म हैं अपने wind power के अंदर कि यदि कोई भी पक्षी वहाँ से निकलता है तो उनको पहले ही detect हो जाएगा और वो wind power महीं रुख जाएगी यानि कि इससे पक्षियों को अब किसी प्रकार का यहाँ पर नुकसान नहीं होने वाला है तो environment के लिए और साथ इसा उन पंशियों के ल रहा है जिसमें सुजलोन इनर्जी टर्बाइन है उसकी supply यहाँ पर करने वाली है तो नोट आउट यह future का multi bigger stock से यदि आपने इस share के अंदर investment कर रहा है तो यहाँ पर आप अपनी positions को long term purpose से hold करते हुए चल सकते हैं दूस्तों बात कर लेते हैं another shares के बारे में जिसका नाम है TTML याने की Tata Daily Services Maharashtra Limited जहाँ पर आज के दिन हमें इस share के अंदर बहुत ज़्यादा up and downs देखने को मिले हैं वहीं कल के दिन आपको क्या strategy लेकर चलना है इस shares के अंदर वो समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि अगर आप देखेंगे last week का chart button तो यहाँ पर हमें इस share के अंदर लगबग 4 trading session में lower circuit और last trading session में upper circuit देखने को मिला था तबसे बिली चीज TTML के अंदर अब हमें selling pressure देखने को मिल रहा है और इसका जो volume based काम है उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है तो यहाँ पर अभी आपको fresh positions तो बिलकुल भी नहीं बनानी है लेकिन already अगर आप positions बना कर बेठे हैं तो यहाँ पर आपको जैसे ही मोगा मिले short term purpose से आप यहाँ पर profit booking कर सकते हैं अब बाकरे long term के investors की जो की यहाँ पर mainly super hip के आने का इंतजार कर रहे हैं तो वो TTML के अंदर अपनी positions को hold करके रख सकते हैं लेकिन यहाँ पर वो अपने principal amount को profit book करके उसे यहाँ पर exit कर सकते हैं बाकी के अपने remaining profit को यहाँ पर वो continue करते हुए चल सकते हैं साथी साथ company जिस प्रकार से performance दे रही है यहाँ पर जो quarterly result आने वाले हैं जैसा कि आपको पताएं कि TTML के जो quarter 3 के result आने वाले हैं उसमें numbers भी काफी शांदर आने की उमीद हैं जिस कारण से यदि आप TTML के अंदर short term परबस से भी बने हुए हैं तो यहाँ पर भी आप अपनी positions को quarterly result तक hold करके चल सकते हैं चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं another share के बारे में जहाँ पर company आपको 20 share के बदले 100 shares देने जा रही है company का नाम भी में आपको प एक साल में इस company ने 200% से भी जादा के returns अपने investors को बना कर दिये हैं बात करें split की तो यहाँ पर company ने अपने shareholders के लिए split announce किया है जिसकी एक जरे 30 December 2021 रखी गई है यहाँ पर company 2 to 10 के ratio का split देने जा रही है यानिकि हर 20 share के बदले company आपको 100 shares देने जा रही है company के अगर financial numbers की बात करें तो एक small cap company है यह जिसका market capitalization 1025 करोड रुपे का हमें देखने को मिलता है और 4 रुपे से देखते ही देखते ही यह share हमें 153 रुपे तक trade होते हुए देखने को मिल रहा है वही company almost हमें debt free देखने को मिलती है और साथ ही साथ quarterly result की बात करें तो recently September quarter में company ने 1,30,000,000 रुपे का operating profit जनरेट किया है और उसी के सामने अगर net profit की बात करें तो 52,000,000 रुपे का company ने net profit भी जनरेट किया है तो company financially भी काफी ज़्यादा हमें strong देखने को मिल रही है देख सकते हैं company की balance sheet company के उपर 15 करोड 47,000,000 रुपे का करजी लेकिन उसी के against company के पास 115 करोड रुपे के healthy reserve भी है जिसको देखते वे company कभी भी अपनी borrowings को पूरी तरीके से reduce कर सकती है वहीं इस company की share holdings pattern भी काफी strong हमें देखने को मिलती है जहां promoters के पास 75% का stake और public institutions के पास 25% का stake हमें देखने को मिलता है चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं another shares के बारे में जहांबर आपको dividend जीसी बड़ी update देखने को मिल रही है और आकरी मुका है अब आपके पास इस company के अंदर अगर आप dividend के लिए eligible होना चाते हैं तो मैं बात कर रहा हूँ Gale India Limited के बारे में जहां पिछले 6 महीने में हमें इस share के अंदर लगबख 15% तक की गिरावट देखने को मिल चुकी है लेकिन अगर हम Gale India Limited के maximum chart pattern को देखें तो shares ने maximum chart pattern में लगबख 15% तक की याने की 95% तक की शांदर रेटन्स बना कर दिये हैं मैं पेले भी आपको कहा है कि Gale India Limited short term investors के लिए बिल्कुल भी नहीं है ये सिर्फ long term investors के लिए हैं लेकिन अगर आप सिर्फ यहाँ पर dividend purpose से investment करना चाते हैं तो यहाँ पर 30 December 2021 कंपनी ने अपने 4 रूपे interim dividend के लिए X rate यहाँ पर declare करी है याने कि अगर आप X rate के पहले investment करते हैं Gale India Limited के अंदर तब जाकर आप यहाँ पर interim dividend के लिए eligible हो पाएंगे At the end बात कर लेते हैं दोस्तों उस share के बारे में जहाँ पर आपको buyback देखने को मिलने वाला है जिसका नाम है Moil India Limited जी यहाँ दोस्तों 180 रूपे का share जहाँ company buyback कर रही है और इस buyback की भी जो X date रखे गई है वो 30 December 2021 रखे गई है buyback की अगर size की बात करी जाए तो यहाँ पर 693 करोड रूपे का company buyback करने जा रही है और साथ इसा buyback की offer size की बात करें तो लगबग 14.23% की buyback हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है अब बात करें buyback price की तो 205 रूपे पर equity shares का buyback हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है याने की काफी अच्छा listing यह भी आप यहाँ पर earn कर सकते है चलिए दोस्तों उमीदे आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो और update पसंद आई है तो इसे like और